Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ का mathematics. क्लास ट्वेल्थ के mathematics के सिलेबस में हमारा Calculus चल रहा है इंटीग्रेशन, और इंटीग्रेशन में हम अभी निश्चित समाकलन के अनुप्रयोग पढ़ रहे हैं। आपको कंटिन्यूअस निश्चित समाकलन के अनुप्रयोग के लेक्चर मिल रहे हैं। इसमें हम आज इसके थर्ड पार्ट को पढ़ेंगे समाकलन के अनुप्रयोग के। इसके जो फर्स्ट और सेकंड पार्ट को आपने देखा है तो वहाँ पर मैंने सिंगल जो इक्वेशन होता है y equal to function of x, किसी एक फलन के द्वारा x अक्ष या y अक्ष में जितना क्षेत्रफल घिरा होता है उसका हमने कैलकुलेशन किया। आज जो हम स्टार्ट करेंगे वो दो वक्र होगा। मैंने पिछले बार भी आपको डिस्कस किया था, याद होगा कि नेक्स्ट जो चैप्टर हमारा आएगा वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ पर दो वक्र आपस में या तो एक वक्र एक स्ट्रेट लाइन, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन है एक परवलय हो एक सरल रेखा हो, दोनों परवलय हो, वृत्त हो, त्रिभुज हो, तो ये आपस में कितना क्षेत्रफल घेरते हैं इसका हमको कैलकुलेशन करना है। तो इसके लिए भी मैं दो पार्ट में आपको पढ़ाऊंगा। आज का पहला पार्ट कुछ ऐसे क्वेश्चन पर होंगे जो कॉमन है, और सेकंड पार्ट में मैं इसके थोड़ा डिफिकल्ट लेवल का क्वेश्चन आपको बताऊंगा। ओके, तो आज हम जो क्वेश्चन करने वाले हैं उसमें एग्जाम में आना लगभग हंड्रेड परसेंट डिसाइडेड है। वैसे दोनों पार्ट से, पहले दोनों दोनों पार्ट से क्वेश्चन आता ही है। अब यहाँ पर देखो इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है। सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन कराने से पहले इसके कॉन्सेप्ट बता दूं। एक्चुअल में दो कर्व का मतलब क्या है, देखो जैसे सपोज ये एक्स एक्सिस है और वाई एक्सिस है और अपने पास दो कर्व है किसी भी तरह से, ये एक मैंने ऐसा सपोज कर लिया, दूसरा सपोज ऐसा सपोज कर लिया। अब ये दोनों कर्व, ये मान लो पहले वाले वक्र का जो इक्वेशन है y1 है, y1 equal to function of x है, मान लो पहला वक्र का, और नीचे में मैंने तो दूसरा वक्र किया लिखा है, उसका दूसरा फंक्शन है y2 equal to function of x है, या फिर y2 equal to g x है। चलो इसको जी एक्स सपोज कर लेते हैं। ये तो दोनों वक्र दोनों वक्र आप देख रहे हो एक दूसरे को काट रहे हैं, ये इस बिंदु पर और इस बिंदु पर काट रहे हैं। तो इनका जो हमको एरिया निकालना होता है, इसका एरिया हम निकालते हैं तो वो एरिया कौन सा एरिया होता है, दोनों आपस में जो एक दूसरे को घेरते हैं वो एरिया होता है। मतलब ये जो एरिया है यहाँ पर इन दोनों वक्र ने आपस में एक दूसरे को कवर किया हुआ है। जबकि पिछले वाले हम क्वेश्चन में क्या करते थे, कोई एक साइन एक्स है तो साइन एक्स एक्स अक्ष को कितना घेर रहा है, या x upon a plus y upon b equal to one सरल रेखा है वो कितना घेर रहा है किसी एक अक्ष को, ये हम निकालते थे। यहाँ पर दोनों वक्र आपस में एक दूसरे से कितना एरिया इनक्लोज करते हैं या आपस में एक दूसरे को कितना क्षेत्रफल में घेरते हैं, ये हमको निकालना है। तो इसके एरिया निकालने का जो फार्मूला होता है, एरिया इक्वल टू होता है इंटीग्रेशन ऑफ, यहाँ पर हम क्या करेंगे, दोनों को सॉल्व करेंगे। यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखना, दोनों समीकरण को हल करेंगे। ये मैं आपको वर्किंग स्टेप बता रहा हूँ। वर्किंग स्टेप्स का मतलब हमको किस किस स्टेप से जाके इसको सॉल्व करना है। तो पहला वर्किंग स्टेप आपका है इसमें कि सबसे पहले दोनों को हल करना है और हल करके क्या करना है, x के सभी संभव मान निकालना है, जितना भी x का मान निकलेगा ये निकालना है हल करके। मतलब दोनों फलन को आपस में सॉल्व करोगे और x का ही मान निकालना है, ध्यान रखना। Y का मान निकालोगे तो दूसरे x के साथ में निकालना पड़ेगा। तो एक मेथड से आप चलो, तो x का मान निकालोगे, इसका मान निकालने के बाद फिर जब आप एरिया निकालोगे, दूसरा काम होगा ये एरिया निकालने का। तो एरिया निकालने का आप फार्मूला यहाँ पर यूज़ करोगे y1 one minus y two d x, और यहाँ से आपको जो इसका वैल्यू मिला रहेगा, हल करने पर x का जो वैल्यू मिला रहेगा, मान लो a और b मिलता है तो लिमिट बनेगा, उसका छोटा वैल्यू लोअर लिमिट बनेगा और बड़ा वैल्यू क्या होगा, अपर लिमिट बनेगा। और y one minus y two का फिर इंटीग्रेशन करोगे x के रेस्पेक्ट में तो आपको घिरा हुआ क्षेत्रफल मिल जाएगा। वैसे इस क्वेश्चन में आप देखना, कुछ क्वेश्चन आपके पास किसी भी राइटर का बुक होगा तो बहुत से राइटर ने एरिया निकालने के लिए, क्योंकि यहाँ ज्योमेट्री के फार्मूले यूज होते हैं, तो जैसे मान लो कहीं पर समलंब चतुर्भुज है, ट्रेपेजियम है, तो कोई राइटर उसको सीधा समलंब चतुर्भुज के ट्रेपेजियम के फार्मूला से निकाल रहा है, कोई इसको त्रिभुज और आयत में चतुर्भुज में ऐड करके निकाल रहा है, तो सबके अपने अपने तरीके हैं। मैं उस तरीके को अप्लाई करता हूँ जो इजी हो, स्टेप्स कम हो और समझने में भी आसान हो। तो इसको ध्यान में रखना, आपके पास कोई बुक हो और उसमें दूसरे तरीके से दिया हो तो कंफ्यूज मत होना, टेली कर लेना। एक्चुअली आपका बेसिक कॉन्सेप्ट यदि क्लियर हो तो आपको किसी भी मेथड में प्रॉब्लम नहीं आएगा, चाहे कोई भी राइटर कोई भी टीचर आपको जिस तरीके से बताएगा आप समझ पाओगे, क्योंकि आपको बेस क्लियर होना चाहिए कि हम कर क्या रहे हैं। तो यहाँ पर कर क्या रहे हैं अपन, पहला पहला जो वक्र है वो जितना घेर रहा है, दूसरा जितना घेर रहा है उसको माइनस कर रहे हैं। एक्चुअल में यहाँ पर हो क्या रहा है फिगर में आप थोड़ा देखना, ये मान लो वाई वन है तो वाई वन एक्स अक्ष के साथ इतना एरिया घेर रहा है। सुनना ध्यान से, ये जो मैंने रेड इंक से बनाया अभी, तो पूरा यहाँ से लेकर मान लो इसका नाम है ए बी सी डी, तो ए बी सी डी ये जितना क्षेत्र आप देख रहे हो ये वाई वन के द्वारा घेरा हुआ क्षेत्रफल है। उसके बाद वाई टू क्या है आप देखो, तो वाई टू क्या है, यहाँ से ए बी ये वाला, ये नीचे वाला, मान लो यहाँ पर मैं एक और पॉइंट दे दूं ई, तो ए ई बी सी डी ये वाला क्षेत्रफल है जो नीचे बना हुआ है। तो ये बड़े वाले क्षेत्रफल से जो यहाँ पर एक बार मैं इसको और हाईलाइट करता हूँ, ये इस क्षेत्रफल से यदि आप ये नीचे वाले क्षेत्रफल को, ये वाले क्षेत्रफल को आप घटा दोगे तो नेचुरली ये वाला क्षेत्र मिल जाएगा।
ये बताता है ये फंक्शन कि दोनों एक्स अक्ष में, ये एक्स अक्ष में कितना घेरा और वाई टू एक्स अक्ष में कितना घेरा, दोनों एक्स अक्ष को कितना घेर रहे हैं, इसको माइनस कर देंगे तो दोनों आपस में एक दूसरे को कितना घेर रहे हैं ये आपको मिल जाएगा। अच्छा, यहाँ पर महत्वपूर्ण बात ध्यान रखना है आपको कि कभी कोई स्टूडेंट इसको y two minus y one कर ले, y two minus y one d x कर ले तो भी सही है, किसी को भी किया जा सकता है, क्योंकि जब हम वाई वन से वाई टू के जगह में वाई टू से वाई वन को माइनस कर देंगे तो फाइनली आंसर में मान लो निगेटिव आ सकता है। मान लो उस समय हमारा एरिया क्या आ गया, ऋणात्मक आ गया, तो क्षेत्रफल जब ऋणात्मक आएगा तो फाइनली आप उसको क्या कर लोगे, पॉजिटिव कर लोगे, क्योंकि क्षेत्रफल कभी ऋणात्मक नहीं हो सकता। Area never can be negative, area कभी ऋणात्मक नहीं हो सकता, क्षेत्रफल हमेशा धनात्मक ही होगा, इसलिए ऋणात्मक भी आएगा तो धनात्मक कर लेना है। तो आप बिल्कुल बिंदास रहो, कोई सोचने का जरूरत नहीं है, जहां से आपको मन पड़ता है उसको माइनस कर दो। फाइनल आंसर यदि माइनस आता है तो उसको आपको प्लस करना नहीं भूलना, लास्ट में उसको प्लस कर देना और चाहो तो ब्रैकेट में अपना एक्सप्लेनेशन दे देना कि क्षेत्रफल ऋणात्मक नहीं हो सकता। तो ये है एरिया निकालने का, इनक्लोज एरिया निकालने का फार्मूला। अब यहाँ पर आप लोग ध्यान दे रहे होगे, समाकलन के अनुप्रयोग के पहले वीडियो से ही ध्यान दे रहे हो कि जो क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ वो स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। स्टैंडर्ड क्वेश्चन मतलब जनरल इक्वेशन को लेकर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, उस पर सिंपल एक्सरसाइज के क्वेश्चन मैं नहीं बता रहा हूँ, उसको आप कर सकते हो। जैसे मैंने इलिप्स बताया तो इलिप्स का ही इक्वेशन ले लिया, x square upon a square plus y square upon b square equal to one. ऐसा नहीं कि x square upon four plus y square upon twenty five equal to one हो, तो आप कर सकते हो। मेरी बात आ रही समझ में आपको? तो यहाँ पर भी मैं आपको जनरल इक्वेशन को लेके करा रहा हूँ। उसके दो फायदे हैं आपको। पहला फायदा यह कि आज तक का रिकॉर्ड है कि बोर्ड एग्जाम में चाहे आप जिस बोर्ड के भी स्टूडेंट होंगे, जनरल इक्वेशन से रिलेटेड क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, ठीक है, इंक्लूडिंग सीबीएसई। सीबीएसई में भी जनरल इक्वेशन पर ही क्वेश्चन आते हैं। और दूसरा इंपॉर्टेंट बात है कि यदि आपको जनरल इक्वेशन पर बेस्ड आर्टिकल क्लियर है तो आप क्वेश्चन तो आप कर ही सकते हैं, इसलिए मैं उन्हीं प्रश्नों की प्रैक्टिस करा रहा हूँ। बाकी उसी टाइप के सिमिलर टाइप के क्वेश्चन को आपको अपने से करना है। ओके, चलिए, तो आज का जो मैं पहला क्वेश्चन ले रहा हूं वो ये है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा दो कर्व का इक्वेशन ले लेते हैं अपन, जिसमें एक मैं ले रहा हूं परवलय y square equal to four a x. अब मैं डायरेक्ट क्वेश्चन को लिख रहा हूँ, वर्ड प्रॉब्लम नहीं लिख रहा हूँ। Y square to four a x, ये इक्वेशन एक ये है, और दूसरा है y equal to m x, y equal to m x relation number two. अब ये दोनों आपस में कितना क्षेत्रफल घेरते हैं ये हमको अपने क्वेश्चन में निकालना है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है इस चैप्टर में कि आपको पहले वो इक्वेशन समझ में आना चाहिए कि भाई वो इक्वेशन आखिर है किसका, क्योंकि हर आकृति का अपना एक ज्यामिति इक्वेशन है, एक ज्योमेट्रिकल रिलेशन है, सबका आपको पता है। तो ये आप पहचानते हैं, पहले से इलेवंथ क्लास से ही पहचानते हैं कि ये किसका है, परवलय का है।
उसमें भी परवलय के चार समीकरण होता है, एक्स अक्ष को घेरने वाला, वाई अक्ष को घेरने वाला, फिर एक्स डैश अक्ष को घेरने वाला, ठीक है। ये आपको पता है कि ये वाला परवलय समीकरण, कि ये वाला, ये वाला, ये वाला, चार होता है, क्लियर। तो ये एक्स एक्सिस को घेरने वाला जो होता है वो होता है y square equal to four x, ऐसा होता है। यहाँ चले आए तो y square to minus four x होता है, इस तरह से। यहाँ पर अपन चले जाएँ तो x square equal to four a y होता है, और यहाँ पर चले आए तो x square equal to minus four a y होता है, इस तरह से। तो ये वाई एक्सिस का इक्वेशन है, ये एक्स एक्सिस का इक्वेशन है। तो इस तरह से चार इक्वेशन होते हैं। तो पहले आपको समझ में आना चाहिए, क्योंकि उसी के अकॉर्डिंग फिर आप फिगर बना पाओगे। इसमें हर क्वेश्चन में चित्र में नंबर होता है। जैसे पाँच नंबर का आया क्वेश्चन तो एक नंबर या दो नंबर अलग अलग बोर्ड वाले उसको उस हिसाब से डिवाइड करते हैं। तो क्या होता है, स्टेप मार्किंग होता है mathematics में। mathematics में स्टेप मार्किंग होता है, इसका मतलब यह है कि हम हर स्टेप्स पर आपके मार्क्स होते हैं कि आपने ग्राफ बनाया तो कितना मार्क्स मिलेगा, आप दोनों दोनों समीकरण को हल किया तो कितना मार्क्स मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपका क्वेश्चन नहीं बना तो आपको maths में जीरो मार्क्स मिलेगा। यह एक ऐसा यूनिक सब्जेक्ट है दुनिया का जिसके हर बात पर मार्क्स है। वैसे सभी सब्जेक्ट में लिखते हैं, लेकिन स्टेप मार्किंग mathematics इतना कहीं नहीं होता। तो एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है हमारा कि बाय द वे हमारे कोई क्वेश्चन कभी पूरा नहीं बनता, तो जो हम ट्राई करके आते हैं। इसीलिए मैं maths के हर स्टूडेंट को बोलता हूँ कि कभी किसी क्वेश्चन को पूरा ब्लैंक कोरा छोड़ के मत आओ, कम से कम उसमें जो भी गिवन है, जो भी है, जितना कुछ आप ट्राई कर सकते हो वो आप करके आओ, पूरा नहीं छोड़ना चाहिए। आंसर तक नहीं पहुँचे तो कोई बात नहीं, आप जहाँ तक भी अप्रोच कर पाते हो आपको करके आना चाहिए। स्टेप मार्किंग होता है, फाइव मार्क्स का है, तो मॉडल आंसर में हम लोग जब कॉपी चेक करते हैं तो हर स्टेप पर मार्क्स होते हैं, इस पर इतना, इस पर इतना, इस पर इतना, है ना, तो हर बात पर मार्क्स होता है। तो ग्राफ को आपको बनाना है। तो यहाँ पर देखो ये y square equal to four x क्या है, इसका इक्वेशन है, ये आपको यहाँ से पता चल जाता है। दूसरा देखो समीकरण ये क्या है, सरल रेखा का समीकरण है। सरल रेखा का समीकरण हम लोग जानते हैं कि सरल रेखा का जो समीकरण होता है इस तरह से, ये वाला जो समीकरण है y इक्वल टू होता है एम एक्स प्लस सी, ये सरल रेखा का समीकरण है। और यहाँ पर ये जो दूरी काटता है अंतःखंड वो क्या होता है, c के बराबर होता है, और यहाँ पर जो कोण बनता है थीटा होता है। लेकिन इसका एक कंडीशन है कि यदि c ना हो, यदि c ना हो मतलब y अक्ष से काटा गया अंतःखंड क्या हो, शून्य हो, तो उस कंडीशन में हमारा जो स्ट्रेट लाइन है वो कहाँ से निकल जाता है, वो ओरिजिन से निकलता है इस तरह से। तो यहाँ से भी क्लियर है कि ओरिजिन से निकलने वाला है, ये वाला इक्वेशन क्या हो जाएगा, y equal to m x. तो ओरिजिन से निकलने वाला जो स्ट्रेट लाइन होता है उस स्ट्रेट लाइन में c नहीं होता, ये सब आपको पता है, एक बार मैंने आपको रिवाइज करा दिया। एक्चुअल में हम पढ़ रहे हैं वो ज्योमेट्रिकल एप्लीकेशन है, समाकलन का अनुप्रयोग मतलब ज्यामितीय अनुप्रयोग, इसलिए इसमें ज्योमेट्री का कंप्लीट यूज होता है। और ज्योमेट्री हम पढ़े रहते हैं इलेवंथ क्लास में, ये सब परवलय, अति परवलय, दीर्घवृत्त, सरल रेखा वृत्त हम सब ग्यारहवीं क्लास में पढ़े हैं। तो वो आपको प्रॉपर क्लियर रहना चाहिए, या नहीं है तो एक बार वहाँ से आपको उसको रिवाइज करना चाहिए, वो इतना बेसिक सबको पता होता है। ओके, चलिए तो फिर हम इस क्वेश्चन को अब सॉल्व करें।
तो मैंने आपको वर्किंग स्टेप में सबसे पहले क्या बताया था? वर्किंग स्टेप में सबसे पहले बताया था दोनों को हल करना। सबसे पहले दोनों समीकरण को हल करो या पहले ग्राफ बना लो, चलेगा। तो पहले हम दोनों को हल कर लेते हैं। हल कैसे करेंगे? मैं बोला x का वैल्यू फाइंड करना है, तो यहाँ पर हम क्या करें, x का वैल्यू को किसी दूसरे इक्वेशन, y के वैल्यू को किसी दूसरे इक्वेशन में पुट कर देते हैं। तो ये जो y का इक्वेशन है इसको यदि मैं समीकरण एक में पुट कर दूं, ठीक है, तो एक तथा दो से मैं सिस्टमेटिक लिख रहा हूँ, ध्यान से समझना क्योंकि आपको उसी तरह से समझना है। तो एक तथा दो से y के वैल्यू को मैं यहाँ पर पुट कर दूं इसके जगह में, तो y को वहाँ स्क्वायर होगा, तो क्या हो जाएगा m square x square equal यहाँ से हो जाएगा फोर ए एक्स, ये होगा। दैट इम्प्लाइज आगे हम इसको सॉल्व करें तो देखो एक एक्स इसके साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर एक एक्स बचेगा, उसको हम वैल्यू निकाल लें तो एक्स इक्वल टू, या उसको हम कॉमन कर लें, ठीक है, दोनों तरीका है। चलो दूसरा भी वैल्यू निकलेगा तो कॉमन कर लेते हैं अपन, क्योंकि दो वैल्यू चाहिए एक्स के अपने को। तो इसको इधर ट्रांसफर करके मैंने क्या किया, एक्स को कॉमन किया। एक्स को कॉमन करूंगा तो यहाँ से क्या बचेगा, m square x, m square x और माइनस ये इधर आके फोर ए, क्योंकि एक्स को कॉमन कर लिया है, ये जीरो हो जाएगा। देयरफॉर ये दोनों गुणनखंड को यदि हम सॉल्व करें तो एक्स क्या है जीरो के इक्वल होगा, तो therefore x equal to zero और एक्स का एक वैल्यू जीरो हो जाएगा, और एक्स का वैल्यू यहाँ से अपन सॉल्व करें तो एक्स इक्वल टू इसको उधर ट्रांसफर करें तो नेचुरली ये हो जाएगा फोर ए और बटे में हो जाएगा एम स्क्वायर। इस तरह से यहाँ से देखो हमको x के दो वैल्यू मिलेंगे, एक x इक्वल टू जीरो और एक x equal to four a upon m square. इसी को मैंने आपको बताया था कि x के दो वैल्यू मिलेंगे, जो छोटा वैल्यू होगा वो लोअर लिमिट होगा, बड़ा वैल्यू होगा वो अपर लिमिट होगा, उच्च सीमा होगा। अब देखो इसका हम ग्राफ बना लें, ठीक है, सबसे पहले हम इसका ग्राफ ड्रा कर लें तो ग्राफ इस तरह से ड्रा होगा। इसमें देखो पहले y square equal to four x का ग्राफ इस तरह से होगा और ये ओरिजिन पॉइंट है, तो दूसरा जो लाइन है दूसरे कलर से बनाता हूं मैं, ये जो y equal to m x है वो कहाँ से जाएगा, वो इस तरह से यहाँ से जाएगा। तो ये जो ब्लैक कलर से मैंने बनाया है वो आप देख रहे हो किसका समीकरण है, y square equal to four x का समीकरण है, क्लियर, वर्टाइसेस जीरो जीरो पर है। और ये जो आप देख रहे हो दूसरा जो ना ब्लू कलर से मैंने जो लाइन ड्रा किया है वो क्या है, y equal to m x का है। अब यहाँ पर जो आप देख पा रहे हो चित्र में वो क्या है, सपोज ये, ये वाला क्या है उसका इनक्लोज्ड एरिया है। ये मैंने ग्रीन कलर से जो एरिया बनाया है ये दोनों के द्वारा घेरा हुआ क्षेत्रफल है। इसी क्षेत्रफल को आपको निकालना है।
अब हम इसके लिमिट को यहाँ पर बता दें फिगर में भी, तो ये तो जीरो पॉइंट है, ये ओरिजिन है, तो x इक्वल टू जीरो ये है, और दूसरा जो इंटरसेक्शन पॉइंट है वो ये उसका इंटरसेक्शन पॉइंट है, और इसका वैल्यू क्या आएगा four a upon m square, ये है four a upon m square इस पॉइंट का। अब इसको हम जीरो से four a upon m square integrate कर दें तो क्या हो जाएगा, हमको इनक्लोज एरिया प्राप्त हो जाएगा। ओके, तो चलिए अब एरिया फाइंड करते हैं। नेक्स्ट वर्क हमारा क्या है, क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो a इक्वल टू मैंने आपको फार्मूला बताया था, integration of y one minus y two का होल स्क्वायर डी एक्स, और लिमिट होगा इसका, यहाँ पर जो भी लिमिट है, अभी तो यहाँ पर ऐसे लिख देता हूँ, फार्मूला है x one to x two या ए टू बी लिख सकते हैं। Generally x one to x two लिख देते हैं क्योंकि एक्स के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन हो रहा है। तो यहाँ समाकलन का खासियत क्या है कि जिसके रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन होता है उसी का ही वहाँ पर लिमिट पुटअप किया जाता है। जैसे x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन हो रहा है तो x का लिमिट रखाएगा, इसीलिए हमने x का वैल्यू निकाला है। यदि हम इसको y के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर रहे होते हैं तो y का अपन वैल्यू निकालते हैं और वहाँ पर y के वैल्यू को लिमिट के रूप में पुटअप करते हैं। तो दोनों, और दोनों में एरिया सेम आएगा, दोनों में एरिया सेम आएगा, लेकिन हम क्या है क्वेश्चन को कई विधि से नहीं बनाते ताकि स्टूडेंट को कोई कंफ्यूजन ना हो। चलिए अब यहाँ पर हम इसका वैल्यू पुटअप करते हैं, that equal integration of y one x one, x one क्या है, लोअर लिमिट जीरो है और एक्स टू अपर लिमिट है जो कि क्या है four a upon m square है। अब वाई वन का वैल्यू, तो वाई वन का वैल्यू हम यहाँ से निकाल लेंगे। देखो तो y square equal to four x है, तो इसको हम रूट लेंगे दोनों साइड का, तो क्या हो जाएगा root of four a x. तो वाई वन का वैल्यू हो जाएगा root of four a x, ये वाई वन का वैल्यू है, और वाई टू का वैल्यू यहाँ से निकालेंगे तो नेचुरली वो तो क्या है एम एक्स है, ये एम एक्स हो गया और ये हो गया डी एक्स। तो वैल्यू पुटअप करना आ गया समझ में सबको। इस तरह से हम क्या करते हैं, जो एरिया का फार्मूला है उसमें हम वैल्यू को पुटअप कर देते हैं। ओके, एक एक स्टेप बहुत ध्यान से समझो। आप एक ऐसा mathematics पढ़ रहे हो जो एग्जाम में आना ही है, सीधी सी बात है। हो सकता है ये चार पांच वीडियो में मेरे जो आप क्वेश्चन देखोगे उसी में ही कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ रहा है, उतना ही आप तैयार कर लोगे तो आप हंड्रेड परसेंट तैयार हो जाओगे। उस तरह के क्वेश्चन तो सिमिलर क्वेश्चन तो कर ही पाओगे आप। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे। तो इंटीग्रेशन करने के लिए क्या है, देखो मैं नेक्स्ट पेज पर लेके इसको इंटीग्रेशन कर रहा हूँ। A equal to therefore a equal to, अब हम यहाँ पर एक लाइन में और सिंप्लीफाई कर दूं, क्या एक लाइन में सिंप्लीफाई करूंगा, यहाँ से टू बस बाहर निकलेगा, टू रूट ए और वहाँ से एम, ठीक है, डायरेक्ट इंटीग्रेशन ही करता हूँ मैं। तो इंटीग्रेशन करूँ तो इंटीग्रेशन का साइन यहाँ से हट जाएगा, और इंटीग्रेशन का साइन हटने के बाद यहाँ से देखो ये टू रूट ए बाहर होगा और एक्स रूट एक्स का इंटीग्रेशन होगा। तो रूट एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, एक्स का घात एक बटे दो, तो एक बटे दो धन एक बटे एक बटे दो धन, डायरेक्ट लिख रहा हूँ तीन बटे दो, तो टू रूट ए Two root a x to the power three by two upon three by two, ये हो जाएगा पहले पार्ट का इंटीग्रेशन, और माइनस इसका इंटीग्रेशन हो गया माइनस एम तो कांस्टेंट एम रहेगा, और x का इंटीग्रेशन होगा एक्स स्क्वायर अपान टू, तो ये होगा minus m into x square upon two. Integration वगैरह सावधानी से करना, मिस्टेक मत हो। जीरो से क्या है हमारा लिमिट, जीरो से हमारा लिमिट है देखो four a upon m square, four a upon m square, तो यहाँ पर हम लिमिट को रख देंगे। अब हमको कुछ नहीं करना है भाई, इसको सिंप्लीफाई करना है ओनली। चलो सिंप्लीफाई करते हैं अपन यहाँ से। तो फोर ए ना, ठीक, चलिए लिमिट को रखते हैं, सीधी सी बात है। अब यहाँ पर तो ये टू ऊपर चला जाएगा और फोर हो जाएगा, तो four root a upon three into यहाँ पर हम अपर लिमिट रखेंगे इसका, तो ये हो जाएगा four a upon m square का whole power three by two, ये हो गया इसका upper limit, minus m upon two, ये एम अपान टू है, और इसके लिए हम x का वैल्यू यहाँ पर पुटअप करेंगे जो कि अपर लिमिट में ये है, तो four a upon m square का होल स्क्वायर, स्क्वायर है इसलिए, और माइनस लोअर लिमिट को रखने की जरूरत नहीं है, ये तो सब जीरो हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर x का वैल्यू जीरो, यहाँ पर x का वैल्यू जीरो, तो लोअर लिमिट जनरली जीरो हो तो ज़्यादा टेंशन नहीं रहता। लोअर लिमिट जीरो रहो तो केवल ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन में हमको थोड़ा ध्यान देना पड़ता है कि साइन कास टेन है, वहाँ पर जीरो तो हो ही नहीं सकता, वो, वो अपने हिसाब से आंसर देगा। लेकिन जो एल्जेब्रिक फंक्शन है जहाँ पर x आया हुआ है वहाँ पर कोई टेंशन नहीं, क्योंकि x के जगह में जीरो रखोगे तो सबको जीरो कर देगा वो। ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन और एक्सपोनेंशियल लॉगरिथमिक फंक्शन में थोड़ा सा अलर्ट रहने की जरूरत है। जैसे e to the power x है और आप जीरो रखना है तो ऐसे जीरो हो गया थोड़ी बोलोगे, e to the power zero करोगे तो वन आएगा वो। तो ऐसे फंक्शन बस में ध्यान रखना है, बाकी जगह तो जीरो हो जाता है। ओके, दैट इक्वल, अब आगे देखो हम इसको सॉल्व करें, चलो सिंप्लीफाई करें इसको, तो four root a upon three into into यहाँ पर देखो, अब थोड़ा ध्यान देना है, ए का पावर थ्री बाई टू, चलो एक बार लिख देता हूँ, ए का पावर थ्री बाई टू, ये ए का क्रम से लिखता हूँ, ऐसे जगहों में थोड़ा केयर करने की जरूरत है। फोर का घात थ्री अपॉइंट टू, फोर को लिख सकते हो टू का स्क्वायर, तो जब इसको टू का स्क्वायर लिखोगे तो ये क्या होगा, टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या होगा, two to the power three, एक बार मैं डिटेल में ही लिख देता हूँ, two to the power three होगा ये इंटू, अब देखो ए का पावर थ्री बाई टू लिख ही दो थ्री बाई टू, भले थोड़ा स्टेप ज़्यादा लगे लेकिन एक एक लाइन आपको समझ में आना चाहिए। एम का पावर टू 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 के साथ में कैंसिल होगा तो यहाँ पर हो जाएगा m to the power three.
क्योंकि यहाँ पर टू कैंसिल आउट हो जाएगा। और माइनस माइनस यहाँ पर देखो, यहाँ पर m का पावर एक है यहाँ पर, और m का पावर वर्ग बनेगा तो इसका चार हो जाएगा, चार में एक कटेगा तो क्या हो जाएगा, पावर थ्री होगा, तो one point two m to the power three और इंटू यहाँ पर फोर का स्क्वायर, ठीक है, तो सिक्सटीन लिख दिया इसको, फोर का स्क्वायर चार चौक सोलह हो गया, और यहाँ पर ए स्क्वायर तो ए स्क्वायर ही रहेगा, हाँ ए का स्क्वायर हो जाएगा। ये ये हमने लिमिट को रख दिया। थोड़ा सा लेंदी पोर्शन है, आराम से वैल्यू को रख रहा हूँ मैं, छोटा सा भी मिस्टेक होता है तो फिर वहाँ पर दिक्कत हो जाती है। चलो आंसर नहीं आता फाइनली, फिर खोजते रहो। दैट इक्वल, अब यहाँ पर क्या क्या सिंप्लीफाई हो रहा है कर लेते हैं भाई। एक काम करें, जो चीज़ कॉमन है उसको कॉमन कर लें, कॉमन करना ज़्यादा बेहतर हो जाता है। दैट इक्वल, ध्यान देना क्या क्या कॉमन है यहाँ पर, चार, ये तो हो गया आठ, आठ चौक बत्तीस, ये हो गया आठ, दो का घात तीन मतलब आठ, आठ चौक बत्तीस, यहाँ पर सोलह है, ठीक है, तो टू एट जा होगा, एट ही कॉमन होगा। यहाँ से मैं थोड़ा कैंसिल करा देता हूँ समझाने के लिए, टू एट जा ये हो गया, और यहाँ पर तो कोई कैंसिल नहीं होगा तो एट ही कॉमन निकालेंगे। अब जो कॉमन निकलेगा उसको मैं राउंड कर रहा हूँ, ध्यान देना। हम एम क्यूब कॉमन निकाल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर भी एम क्यूब है, ओके। ए स्क्वायर कॉमन निकाल सकते हैं अपन यहाँ से, यहाँ पर देखो रूट ए है और इसका पावर थ्री बाई टू है, तो three by two plus one by two, three by two plus one by two, ध्यान देना, तो three by two plus one by two क्या हो जाएगा, four by two, that means two. तो यहाँ पर भी ये दोनों मिलके, ये दोनों मिलके एक वर्ग है तो एक वर्ग भी कॉमन निकलेगा, क्लियर। तो मैं कॉमन को लिखते जा रहा हूँ, थोड़ा ध्यान देना, किसको किसको मैंने कॉमन बोला, एट, तो ये एट कॉमन हो गया, इंटू क्या कॉमन हुआ, ए स्क्वायर, ये ए स्क्वायर कॉमन हो गया, और अपान में क्या कॉमन हो रहा है दोनों जगह से, m cube, m cube common हो रहा है। अब बचा क्या, इसको हम देखते हैं, यहाँ पर देखो, यहाँ से एट कॉमन हुआ है, हमारे two to the power three common हुआ है, अभी चार इसमें बचा हुआ है, ठीक है। इसको भी मैं राउंड ही कर दूं, आपको कंफ्यूजन ना रहे। चलो रेड से ब्लैक से ही कर दिया, ये कॉमन हो चुका है। तो अब हमारे पास बच क्या क्या गया, फोर अपान थ्री, यहाँ से फोर अपान थ्री और कुछ सब कॉमन हो चुका है, तो ये हो गया फोर अपान थ्री और माइनस, माइनस यहाँ पे देखो एट कॉमन हो चुका है, ए स्क्वायर कॉमन हो चुका है, एम क्यूब कॉमन हो चुका है, तो सिर्फ क्या बचा यहाँ से, वन बचा, ये दैट इक्वल, अब इसको हम सॉल्व कर लें तो eight a square upon m cube under bracket LCM आएगा थ्री, तो फोर माइनस थ्री मतलब वन अपान थ्री ये होगा।
दैट इक्वल अब क्या है, eight a square upon three m cube, this is the final answer. देखें भला आंसर क्या देता है writer, eight a square upon three m cube, eight a square upon three m cube, this is the final answer. एक बार आंसर चेक करना बहुत जरूरी है। क्या है, कहीं पर कुछ छोटा मोटा ऐसा मिस्टेक हो जाता है, केयरफुली वर्क करोगे, खासकर इस चैप्टर में आपको कैलकुलेशन बहुत केयरफुली करना है। लिमिट रखने के बाद कहीं पर हड़बड़ी में मिस्टेक हो जाता है, मुझसे भी हो सकता है, तो यहाँ पर आप थोड़ा सा पेशेंस के साथ में और आराम से कैलकुलेशन करेंगे, लिमिट रखना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फाइव सिक्स मार्क्स का आता है लॉन्ग आंसर में। अब कहीं पर छोटा मोटा मिस्टेक हो गया तो आंसर गलत हो जाएगा तो आपके बहुत मार्क्स कट जाएंगे। स्टेप पर होता है, लेकिन कई लोग आंसर नहीं आया तो ज़्यादा नंबर काट देते हैं, या आप खुद परेशान होते रहेंगे चेक करने के लिए। ओके, तो मैं समझता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। क्या क्या करते हैं एक बार देखो, इक्वेशन लेते हैं, दोनों को सॉल्व करते हैं, एक्स का वैल्यू फाइंड करते हैं, कोऑर्डिनेट्स निर्देशांकों के आधार पर हम इसका ग्राफ बनाते हैं और y one minus y two करके इसका इंटीग्रेशन करते हैं। इंटीग्रेशन करने के बाद जो आंसर आता है वो घिरा क्षेत्रफल होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब मैं एक सेलेक्टेड क्वेश्चन ले रहा हूं जिसमें दोनों परवलय हैं, y square equal to four a x, y square equal to four a x, एक इक्वेशन ये लिया और दूसरा इक्वेशन लिया मैं x equal to four a y. मजेदार क्वेश्चन है, देखो ये x square equal to four a y. अभी मैं आपको इंट्रोडक्शन दे रहा था, बता रहा था आपको सब कैसा क्या है। देखो यहाँ पर दोनों परवलय का समीकरण है, यहाँ पर दोनों आपका परवलय का समीकरण है और जिसमें एक एक्स अक्ष को घेरा हुआ है, दूसरा वाई अक्ष को घेरा हुआ है, तो दोनों आपस में एक दूसरे को जहां पर काटेंगे उसके अकॉर्डिंग हमको क्षेत्रफल निकालना है। इतने सेलेक्टेड क्वेश्चन लेके मैं आपको प्रैक्टिस करा रहा हूं कि इन प्रश्नों को आप कर लिए तो आप तैयार हो गए। इन प्रश्नों को यदि आपने कर लिया, मेरे वीडियो में आप जितना प्रश्न देखेंगे उसको कर लिया मतलब आप तैयार हो गए, ठीक है। क्योंकि दो पार्ट में मैं कराऊंगा, नेक्स्ट पार्ट में तो मैं आपको और इस तरह के क्वेश्चन है तो थोड़ा डिफिकल्ट लेवल के हैं, उससे बाहर क्वेश्चन आएगा नहीं, आप समझ लो। चलो देखो अब इन दोनों को हल करते हैं, एक तथा दो से। पहला काम है हमारा इन दोनों को हल करना। तो एक तथा दो से हमको x का वैल्यू फाइंड करना है, तो y को एलिमिनेट करना है अपने को, सीधी सी बात है। तो यहाँ से दो में अपन लिख लें क्या है, x square equal to four into a, और y का जो वैल्यू है यहाँ से तो रूट ऑफ, रूट ऑफ क्या हो जाएगा, फोर ए एक्स।
जिसको हम लिख सकते हैं रूट करेंगे तो टू हो जाएगा, two root of a x. क्या किया मैंने, यहाँ से y का वैल्यू निकाल के यहाँ पर इस y के जगह में पुटअप कर दिया। ओके, दैट इम्प्लाइज, अब इसको सॉल्व करो तो इसके वैल्यू क्या क्या हो सकते हैं देखो, ठीक है, इसके जो पॉसिबल वैल्यूज हैं ये हमको निकालना है। रूट मैक्स का वैल्यू है तो अपन रूट के फॉर्म में निकालें कि पूरा, चलो ठीक है, रूट के फॉर्म में हम x का वैल्यू निकालेंगे तो क्वेश्चन बहुत लेंदी हो जाएगा, मतलब जहां रूट आएगा तो वहां पर हमको वैल्यू पुटअप। इससे अच्छा हम क्या करते हैं, इसके दोनों पक्षों का वर्ग कर लेते हैं, स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो हो जाएगा x to the power four equal to, इसका वर्ग करेंगे तो हो जाएगा ये सिक्सटीन ए स्क्वायर और इंटू इसका भी वर्ग करेंगे तो दो दूने चार हो जाएगा ये, और इंटू इसका वर्ग करेंगे तो हो जाएगा ए एक्स, रूट से हट जाएगा। ये काम कर लेते हैं सबसे पहले। तो x to the power four के फॉर्म में इसको अपन सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। X to the power four के फॉर्म में सॉल्व करने के बाद ही हम इसका वैल्यू फाइंड करेंगे। तो अब यहाँ पर इसको हम ट्रांसफर कर ली साइड, x को कैंसिल आउट नहीं करा सकते क्योंकि x को कैंसिल आउट कराओगे तो x का जो वैल्यू जीरो आता है वो नहीं मिलेगा। तो इसको इधर ट्रांसफर करके मैं x को कॉमन कर लेता हूँ। यहाँ ट्रांसफर करके x को कॉमन करूँगा तो हो जाएगा x to the power three, ठीक है, और माइनस सिक्सटीन में फोर मल्टीप्लाई होगा तो माइनस सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, और इंटू ए का इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा a cube equal to zero. ये करो, ऐसा करने से क्या होगा, एक वैल्यू x देगा, ये एक वैल्यू यहाँ पर x देगा और दूसरा वैल्यू इससे मिलेगा, तो therefore x equal to one हो गया। या यहाँ से हम इसको सॉल्व करें तो x cube, x cube equal to हो जाएगा, इसको इधर ट्रांसफर करें तो सिक्सटी फोर ए क्यूब होगा। देयरफॉर यहाँ से दोनों साइड का क्यूब, क्यूब रूट ले लें तो x इक्वल टू कितना होगा देखो, फोर का क्यूब, चौंसठ को हम लिख सकते हैं फोर का क्यूब, तो दोनों तरफ का क्यूब रूट लेंगे, क्यूब रूट मतलब घात एक बटे तीन, तो यहाँ से x हो जाएगा और ये हो गया फोर और इसका क्यूब रूट ए, तो हो जाएगा फोर ए। ऐसा सॉल्व करना ज़्यादा बेहतर है इसको, अदरवाइज रूट के फॉर्म में कठिन हो जाएगा। X इक्वल टू जीरो आया और x इक्वल टू क्या आया फोर ए, तो जीरो टू फोर ए, ठीक है, दो वैल्यू आ गए अपन, x का वैल्यू जीरो और दूसरे x का वैल्यू फोर ए, दो लिमिट मिल गया। मैंने बोला सॉल्व करने के बाद क्या करना है आपको, उसका ग्राफ बनाना है, ठीक है। तो ग्राफ में प्रॉपर आप उस पॉइंट्स को रिप्रेजेंट कर दो। देखो सेकंड पॉइंट है ग्राफ, ये एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस। अब ग्राफ को हम यहाँ पर ड्रा करें तो y equal to y square equal to four a x, तो ये ग्राफ ऐसा हो जाएगा इस तरह से। और दूसरा ग्राफ है x equal to four a y, अभी मैंने आपको बताया किधर होगा इनक्लोज, वो ऊपर की ओर, ऐसा ऐसा ग्राफ बनेगा। क्लियर? ये रेड कलर से जो मैंने बताया वो y square equal to four a x है, मतलब ये पहला इक्वेशन का ग्राफ है ये, और ये किसका है, ये दूसरे इक्वेशन का ग्राफ है। ठीक है, यहाँ ग्राफ में आप उस समीकरण को लिख भी सकते हो, नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। और यहाँ पर जो इनक्लोज्ड एरिया है, जो इनके द्वारा घेरा हुआ क्षेत्रफल है, वह यह है। ये दोनों द्वारा, दोनों के द्वारा घेरा हुआ क्षेत्रफल है। इसी क्षेत्रफल को हमको निकालना है। और नेचुरली आपको फिगर से ये दिखाई दे रहा है कि ये एक पॉइंट ओरिजिन पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं जो कि जीरो है, ये x इक्वल टू जीरो का वैल्यू है, और दूसरा पॉइंट इंटरसेक्ट कर रहे हैं, काट रहे हैं एक दूसरे को इस बिंदु पर, तो ये क्या पॉइंट है, फोर ए का पॉइंट है, इस तरह से। ओके, तो ये मिल गया, ये आपका ग्राफ हो गया। अब आपको ये जीरो से फोर ए तक इंटीग्रेशन करना है, तो फिर क्या हो जाएगा, उसका आपको एरिया मिल जाएगा। तो देयरफॉर सीधा एरिया निकालते हैं। फिर देखो अपन, देयरफॉर एरिया का मैं फार्मूला लिख रहा हूँ, एक बार सूत्र को जरूर लिखना चाहिए, X one two x two y one minus y two d x. एक बार फार्मूला को आप लिखो। अब इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग फार्मूला को अप्लाई करो तो एक्स वन का लोअर लिमिट क्या है, जीरो, और अपर लिमिट है अपने पास फोर ए। अब यहाँ से एक वाई वन का वैल्यू, इसको हमने इक्वेशन फर्स्ट मान लिया है, तो वाई वन यहाँ से निकाल लो तो क्या हो जाएगा, root of four a x, ये हो जाएगा root of four a x y one का वैल्यू, और वाई टू का वैल्यू, यहाँ पर वाई टू का वैल्यू निकालोगे तो x square upon four a आएगा, इसको इधर ट्रांसफर करूँगा तो क्या हो जाएगा, x square upon four a, तो x square upon four a ये हो गया और डी एक्स। अब हमको इसका इंटीग्रेशन करना है, इंटीग्रेशन करना है, लिमिट को रखना है तो आपको आंसर मिल जाएगा। अब इंटीग्रेशन सावधानी से करना, लिमिट को सावधानी से। मेन कॉन्सेप्ट ये है जो स्टार्टिंग में अपन करते हैं, बाद में तो समाकलन ही करना है। समाकलन करने में किसी को प्रॉब्लम आ रहा होगा तो फिर आप समझ सकते हैं कहाँ का प्रॉब्लम है वो, फिर तो बहुत पीछे जाना पड़ेगा आपको। लिमिट रखने में प्रॉब्लम आ रहा है मतलब आप थोड़ा आप सिंप्लीफिकेशन में आप कमजोरी कर रहे हैं, तो उसको लिमिट को सावधानी से रखना है, सावधानी से हल करना है। चलिए पहले तो इंटीग्रेशन कर लिया अपन इसका, तो ये तो टू रूट ए आ जाएगा और रूट एक्स का इंटीग्रेशन अभी तो किया है हमने, है ना। Therefore a equal to limit हटा दिया तो क्या हो जाएगा, two root a, two root a और एक्स का integration x to the power three by two upon three by two, ये हमारा इंटीग्रेशन हो गया किसका, पहले पार्ट का। दूसरे पार्ट का करेंगे तो one upon four a constant है, एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब हो जाएगा तो minus one upon four a वन अपॉन फोर ए और इसका इंटीग्रेशन हो गया x cube upon three x square का, और लिमिट है जीरो टू फोर ए, ये हमने लिमिट को रख दिया। ओके, क्लियर यहाँ तक? दैट इक्वल, अब आगे इसको हम सॉल्व करें तो क्या होगा, देखो ये टू ऊपर जाके मल्टीप्लाई, ये तो अभी किया हमने तो फोर हो जाएगा, four root a upon three, four root a upon three और इन टू इसको रहने दो, x to the power three by two minus यहाँ पर हो जाएगा वन अपान चार तिया बारह, ट्वेल्व ए, ट्वेल्व ए और ये हो जाएगा x cube limit zero to four a, that equal. अब लिमिट को रखना है upper limit minus lower limit, तो upper limit minus lower limit, constant को तो रहने दो, ये कांस्टेंट है, इसके साथ कोई लफड़ा नहीं है। यहाँ पर हम वैल्यू पुटअप करेंगे अपर लिमिट का, तो ये हो जाएगा फोर ए का पावर थ्री बाई टू और minus one upon twelve a, यहाँ पर एक्स का पावर फोर ए का पावर थ्री। यहाँ पर भी लोअर लिमिट रखने का कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्यों? क्योंकि ये भी जीरो हो जाएगा और एक्स के कारण ये भी जीरो हो जाएगा, तो जीरो को लिखने की जरूरत नहीं, फॉर्मेलिटी के लिए माइनस जीरो लिख सकते हैं, ना लिखो तो भी चलेगा। दैट इक्वल, अब इसको आगे हम सॉल्व करें तो क्या क्या होगा ध्यान से देखना। यहाँ पर ये चार को दो का वर्ग लिखेंगे तो दो का वर्ग लिखेंगे तो दो इसके साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा, तो दो जब इसके साथ कैंसिल हो जाएगा तो दो का घात कितना हो जाएगा तीन, ठीक है, दो का घात तीन मतलब कितना हो जाएगा वो आठ। तो अभी मल्टीप्लाई बाद में करूंगा, एट रूट ए और इन टू यहाँ पर हो गया क्या एट इन टू, यहाँ पर ध्यान देना एक का घात तीन बटे दो और एक का घात रूट माने एक बटे दो, अभी साल में किया एक बटे दो धन तीन बटे दो चार बटे दो मतलब क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, तो ये ए स्क्वायर हो गया और अपान थ्री। क्लियर यहाँ तक? माइनस यहाँ से आप ध्यान देना वन अपॉइंट ट्वेल्व को तो वन अपॉइंट ट्वेल्व लिख लिया, या चलो बाद में कैंसिल करेंगे, इंटू एक ये है, ये एक का घात तीन है तो एक ए इसके साथ में कट जाएगा तो हो जाएगा पहले चार का घात तीन, ठीक है, तो चार चौक सोलह चौक सोलह चौक चौंसठ, ये सिक्सटी फोर और इंटू हो गया ए स्क्वायर। ये अब यहाँ से जो जो कैंसिल होता है उसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं आगे कटाने के पहले। तो अच्छा ये रूट ए को लिखने का जरूरत नहीं है ना, इसको तो मैं इसके साथ में जोड़ दिया हूँ, तो ये डबल डबल लिख डाला इसको मैं, और कुछ दिक्कत कुछ नहीं। यहाँ से कैंसिल आउट हो रहा है चार से, चार तिया बारह, ठीक है, और ये सिक्सटीन, सोलह चौक चौंसठ ए स्क्वायर बस। अब इसमें जो कॉमन है वो कॉमन कर लेते हैं अपन, दैट इक्वल क्या क्या कॉमन है ध्यान देना। पहले तो यहाँ से आठ दूनी सोलह कह सकते हो, ठीक है, सोलह कॉमन है, बाकी बचेगा इससे, तो सिक्सटीन अपान थ्री भी कॉमन हो रहा है, ठीक है, सिक्सटीन अपान थ्री, या एक साथ एलसीएम लेके सारे एलसीएम लेने से दिक्कत होता है, तो यह हो गया सिक्सटीन कॉमन हो गया, ए स्क्वायर कॉमन हो गया दोनों से, और थ्री भी कॉमन हो गया नीचे से। तो यहाँ से सिक्सटीन को कॉमन किए हमने, इसको हम लिख सकते हैं आठ दूनी सोलह, और ये आठ को क्या लिख सकते हैं दो गुणी चार, तो क्या बचा है फोर, और माइनस यहाँ से तो पूरा कट गया, तो फोर माइनस वन, ओ ये तो इसके साथ कैंसिल आउट हो रहा है, तो थ्री थ्री के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, बहुत सरल हो गया है तो, है ना। Sixteen a square, this is the final answer. तो सिक्सटीन ए स्क्वायर इसका आंसर आएगा, ठीक है। देखें आंसर क्या देता है राइटर, सिक्सटीन अपान थ्री, ओह कहीं पर मिस्टेक हुआ थ्री का, सोलह इससे कॉमन किया हूं तो क्या बचे, <coughs> आंसर आया है सिक्सटीन अपान थ्री आया है, sixty upon three a square आया है। कहीं पर थ्री का मिस्टेक कर दिया क्या मैं, एक मिनट चेक कर लेता हूँ, चार तिया बारह ही होगा, बारह a x cube, four a का power three by two minus one upon twelve है a, four a, four a का पावर थ्री, ठीक है। यहाँ पर चार ए, ओ ये आठ लिख दिया ना मैं इसको, कहाँ से आठ लिख दिया था इसको मैं, इसको कहाँ से आठ लिख दिया था मैं, चार का घात तीन, दो का घात दो होगा, दो का घात दो, दो इससे कटेगा तो दो का घात तीन होगा, ये आठ होगा, ठीक, ये मिस्टेक था, आठ दूनी सोलह, ओके ठीक, ये धोखे से आठ लिख लिया था। तो यहाँ पर मैं आठ दूनी सोलह, सोलह को कामा निकालूंगा, आठ दूनी तो दो बचेगा, यहाँ पर टू बचेगा, और टू बचेगा तो गया, काम खत्म हो गया इसका, टू माइनस वन, तो फिर ये थ्री बचा रहेगा, ये तो वन हो गया, ये थ्री, ये मैंने धोखे से एट लिख लिया था, इसको एट लिखते लिखते ये फोर, ये वाला फोर यहाँ पर फोर है, ये इसका आंसर। ये बोल रहा हूँ कि आपको थोड़ा सावधानी से वर्क करना है ना। तो sixteen a square upon three, ये इनक्लोज एरिया आएगा, दो परवल आएगा, ओके। तो ये दूसरा क्वेश्चन है, एक एक क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए बहुत आराम से मैं आपको समझा रहा हूँ कि इनको आप इतना तैयार कर लो, मेरा लेक्चर सुनते सुनते ही आपको हंड्रेड परसेंट तैयार होना चाहिए। एक बार आप उसको बिना देखे बना के रफ वर्क रफ कॉपी में आप जरूर कर लेना, उसके बाद आप तैयार हो गए। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, किसी भी एग्जाम में। इतने बोर्ड के स्टूडेंट मेरे चैनल में पढ़ते हैं तो ये मान के चलो किसी न किसी के बोर्ड में आ रहा है, अभी ट्वेल्थ का जब एग्जाम होगा तो अब जब भी होगा, ठीक है। चलिए ट्वेल्थ के एग्जाम बोलने से तो डर लग जाता है अब कि होगा क्या होगा कैसा होगा।
आ गया कि ट्वेल्थ के एग्जाम के लिए हमको कंफ्यूजन में है, नहीं तो इतना बड़ा टारगेट होता था ट्वेल्थ का एग्जाम, मतलब सिंगल डे आगे पीछे नहीं होना है और बिल्कुल टाइम टू टाइम तैयार होकर उस एग्जाम में जाना है। लेकिन अभी तो बहुत ईजी गोइंग हो गया। इसीलिए अपने हर क्लास में आप लोग को बोलता हूँ कि आप एग्जाम को किनारे रखो और नॉलेज पर फोकस्ड वर्क करो, अदरवाइज फ्यूचर में परेशानी हो जाएगी। जैसे कई स्टूडेंट बहुत ईजी गोइंग हो गए हैं, बस एग्जाम तो अब ऐसे ही होगा, पास हो जाएंगे। तो इस टाइम में जो इलेवन ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं जो बहुत आसानी से अपने क्लास को पार कर लिए, फ्यूचर में जब आप उन बच्चों के कंपटीशन में आओगे जो मेहनत करके उसमें IIT-JEE नीट के प्रिपरेशन में आएंगे, तो उनके साथ कम्पीट करना मुश्किल होगा। इसलिए आप उसको आप ईजी वे में मत लीजिए। एग्ज़ाम जैसा भी हो आपको तैयार अच्छे से रहना है, आपको तैयार अच्छे से रखना है फ्यूचर को ध्यान में रख के, ओके। अदरवाइज फिर कोरोना टाइम के स्टूडेंट्स लोग बहुत लोग एकेडमिक पुअर हो जाएंगे क्योंकि उन्होंने ठीक से ध्यान नहीं दिया। तो ऐसा नहीं करना। और आपको रिसोर्स भी हैं, मिल भी रहे हैं, मैं तो अपनी तरफ से अपने चैनल में आपको पढ़ा ही रहा हूँ और भी बहुत से लोग आपको हेल्प कर रहे हैं, तो वो सब चीज़ को आप यूज़ करके अच्छा करिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैं लेके आ रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा डिफिकल्ट भी कह सकते हो, इसको थोड़ा अलग ढंग से मैं पढ़ाऊंगा। आपके पास किसी भी राइटर का बुक होगा तो मेरा कैलकुलेशन और उस राइटर का बुक के कैलकुलेशन को आप कंपेयर करके देखना इस क्वेश्चन में। ये क्वेश्चन है x square equal to four y, x square equal to four y एक इक्वेशन ये है, और दूसरा इक्वेशन है x equal to four y minus two, x equal to four y minus two. Equation को आप पहचान लिए होंगे किसका किसका इक्वेशन है। यह परवलय का समीकरण है और यह सरल रेखा का समीकरण है, लेकिन इस सरल रेखा का समीकरण थोड़ा सा डिफरेंट रूप में है, ठीक है। तो यह सरल रेखा का समीकरण है और यह परवलय का समीकरण है। तो पहला काम इनको हल करना, अपने वर्किंग स्टेप को नहीं भूलना है। सबसे पहला काम एक तथा दो से, एक बार आप दिमाग में बिठा लिए कि इसके बाद मुझे कर, इसीलिए मैं वर्किंग स्टेप पर डिस्कस करता हूँ। मैं आपसे वर्किंग स्टेप पर डिस्कस इसलिए करता हूँ कि इसकी एक प्लानिंग है ना, अपने लाइफ में हम कोई भी काम करते हैं तो दो तरीके से करते हैं, विदाउट प्लानिंग या विथ प्लानिंग। विदाउट प्लानिंग हम वर्क करें तो कहीं पर भी हम अटक जाते हैं, अब क्या करें, फिर सोचने के लिए रुक जाएंगे कि अब मुझे क्या करना चाहिए। भले उसका सॉल्यूशन हमको मिलेगा लेकिन उसमें टाइम लगता है, फ्लो नहीं होता। लेकिन एक आदमी अपने पूरे काम को प्लानिंग से कर रहा है, इसके बाद ये करूंगा फिर ये करूँ, तो mathematics मतलब तो सबसे बेस्ट प्लानर होता है। mathematics सब्जेक्ट का सोसाइटी में इंपॉर्टेंस इसलिए है क्योंकि mathematics से रिलेटेड स्टूडेंट क्या होता है, एक अच्छा प्लानिंग करने वाला होता है। क्योंकि पूरे ज़िंदगी भर दिन भर maths बना रहा है तो maths करता क्या है हमको, अब क्या करूं अब क्या करूं। तो डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी और प्लानिंग कैपेसिटी ये mathematics के स्टूडेंट का बहुत स्ट्रांग होता है, क्योंकि उसका सब्जेक्ट का नेचर है कि दिन भर वो सोच रहा है कि अब क्या करूं अब क्या करूं अब क्या करूं, और हमारी लाइफ भी ऐसी चलती है कि अब क्या करूं, तो बहुत ज़्यादा कोरिलेट होता है। इसीलिए आपने देखा होगा कि mathematics से रिलेटेड जो लोग होते हैं वो बड़े पदों पर या कहीं पर भी जो डिसीजन मेकिंग जो कैपेसिटी होती है उन जगहों में बहुत अच्छा वर्क करते हैं।
तो ये हमको पहले समझना है कि भाई पहले क्या करना है। तो हमारे दिमाग में बैठा हुआ है कि जब मैं दो इक्वेशन वाला जब ग्राफ को सॉल्व करता हूँ पहले दोनों को हल करता हूँ। ये आपके दिमाग में प्रॉपर होना चाहिए, कोई भी मैथ्स हो, केवल इस, इसकी बात नहीं कर रहा हूँ। तो दोनों को भाई चलो हल कर लेते हैं। तो कैसे हल करेंगे, x के लिए सॉल्व करते हैं तो ये हो गया एक्स स्क्वायर और इक्वल, यहाँ पर देखो फोर वाई है और लकली हमारे पास दूसरे इक्वेशन में भी फोर वाई है, तो यहाँ वाई वाई निकालने का जरूरत नहीं है, सीधा फोर वाई का वैल्यू हम निकाल लेते हैं। तो फोर वाई का वैल्यू यहाँ से क्या निकल जाएगा, एक्स प्लस टू, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू सीधा क्या हो जाएगा, एक्स प्लस टू। यहाँ हमने सीधा फोर वाई का वैल्यू यहाँ से ले जाके पुट कर दिया, ओके। तो एक्स प्लस टू है तो बहुत आसान हो गया। दैट इंप्लाइज आगे हम इसको सॉल्व कर लें तो एक्स को इधर ट्रांसफर कर लें तो x square plus x sorry minus x, x square minus x minus two equal to zero. That implies अब इसको हम ब्रेक करें तो क्या हो जाएगा, x square minus two x plus x minus two equal to zero. ये वर्ग समीकरण को क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हमने क्या किया, मिड टर्म्स स्प्लिट कर लिया, बीच के पद को तोड़ लिया, minus two x plus x minus x आएगा और इस तरह से इनका मल्टीप्लिकेशन है। बाकी ये सब आपको आता है। एक्स को हम कॉमन कर लें तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स माइनस टू प्लस, यहाँ कुछ नहीं है तो वन को कॉमन दिखा सकते हैं, तो x minus two equal to zero ये निकलेगा। और देयरफॉर यहाँ से मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ एक्स माइनस टू का एक वैल्यू आएगा जो हमको क्या देगा, टू देगा, और एक्स का वैल्यू ये वन देगा जो हमको एक्स इक्वल टू, और स्टेप तो लिखने की जरूरत नहीं है ना, एक्स इक्वल टू टू और x equal to minus one, ये दो हमको इसके वैल्यू मिलेंगे। ये अब इस क्लास के स्टैंडर्ड के हिसाब से छोटी बात है, इसको आप ऐसे निकाल सकते हैं। तो x equal to two, x equal to minus one. अब यहाँ पर हमको क्या करना है, ग्राफ ड्रा करना है। तो ग्राफ के लिए हमको इसमें y का भी वैल्यू चाहिए, y का भी वैल्यू चाहिए, y कोऑर्डिनेट्स का। तो क्या करो, संगत रूप से या आप ऐसा ना भी करो तो हम इस क्वेश्चन को डायरेक्ट बना सकते हैं। मैं बता रहा हूँ ना कि इस क्वेश्चन को मैंने देखा है, मेरे पास बहुत राइटर्स के बुक है, कुछ लोग तो आसान चीज़ को इतना कठिन कर दिए हैं कि मैं बता नहीं सकता। फिर भी चलो मैं y के वैल्यू तो निकाल देता हूँ यहाँ पर, आपको कम से कम पता रहे कि किस वैल्यू के लिए क्या पद होगा। तो पहला मैं निकाल रहा हूँ if x equal to two then, यदि हम x इक्वल टू टू ले लें तो कहीं से भी निकाल लो, x इक्वल टू टू ले लें मान लो, तो y का वैल्यू कितना हो जाएगा, किस इक्वेशन से निकालूं तो ज़्यादा अच्छा है, x equal to two, x x equal to two यहाँ से निकाल लूँ मैं, x इक्वल टू टू यहाँ रखूँ तो टू प्लस टू फोर हो जाएगा, फोर डिवाइड हो जाएगा, then y equal to one, then y equal to one, तो y का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। और दूसरा यदि हम निकाल लें if X equal to minus, ये इसकी ज़रूरत नहीं है लेकिन ग्राफ के लिए मैं केवल निकाल रहा हूँ इसको, बाकी एरिया तो इन्हीं के दोनों की सहायता से निकाल। अभी तक आपने देख रहा है कि एक्स का वैल्यू निकलता है, मैं एरिया निकाल देता हूँ वाई माइनस वाई टू से। कई राइटर लोग त्रिभुज का क्षेत्रफल, उसका क्षेत्रफल, उसका क्षेत्रफल इतना जटिल कर दिए उसको कि आसान चीज़ कठिन लगने लगा। आप देख लेना, आपके पास तो बहुत से बुक्स होंगे। तो अब यहाँ पर x equal to minus one रखूँ तो मान लो मैं यहाँ पर x equal to minus one रख दूँ तो माइनस वन रखूँगा ये तो कितना हो जाएगा ये, आ, इधर आके प्लस वन हो जाएगा, तो y equal to one upon four, ठीक है। और कुछ वैल्यू थोड़ी आएगा ये, यहाँ पर हम x equal to minus one रखें तो प्लस वन हो जाएगा square, y equal to one upon four, y equal to one upon four, okay. Two one, two one minus one, one upon four, ठीक है। चलो इसके ग्राफ को देखो थोड़ा, ग्राफ को थोड़ा इसका ध्यान से समझना। X square equal to four y, x equal to four y मतलब कौन सा इक्वेशन, कौन सा का है, वाई एक्सिस का है। ग्राफ इसका थोड़ा अलग ढंग से, थोड़ा ध्यान से समझना। तो यहाँ पर देखो ये है इक्वेशन आपका ऐसा होगा, ये है x square equal to four y, और ये जो सरल रेखा का समीकरण है, ये सरल रेखा का समीकरण यहाँ पर इस तरह से होगा। ये सरल रेखा का समीकरण है इसका, क्योंकि यहाँ पर इंटरसेक्शन पॉइंट को देखो टू में वन है, तो ये पॉइंट क्या होगा टू वन। ग्राफ में अपन ड्रा करते हैं तो आपको याद होगा ये पॉइंट हो जाएगा क्या टू वन, दोनों धनात्मक है। दूसरा में देखो माइनस वन, तो माइनस वन क्या है, बाएं तरफ आओगे तो माइनस वन और ये वन बाई फोर, तो स्ट्रेट लाइन आपका इस तरह से मिलेगा। और इनक्लोज एरिया, यदि यहाँ पर मैं इसमें लंब ड्रा कर दूं, लंब खींच दूं, तो ये लंब यहाँ पर मैं यहाँ पर खींच दिया, ये लंब यहाँ पर मैं खींच दिया, ये जीरो पॉइंट है, तो आप देखो जीरो और ये इसका वैल्यू क्या है, तो ये हो जाएगा माइनस वन जीरो, ये वाई एक्सिस पर। और यहाँ पर आप देखो तो कितना हो जाएगा टू जीरो होगा, minus one zero two zero हो जाएगा, और ये मूल बिंदु होगा जीरो जीरो। यहाँ पर जो इनक्लोज्ड एरिया है वो कौन सा एरिया होगा, ये मैं शेडेड कर रहा हूँ, ध्यान देना, दूसरे कलर से शेडेड कर रहा हूँ, थोड़ा सा हाईलाइट होना चाहिए। ये, ये वाला जो एरिया है ये इसका शेडेड एरिया, इसी का हमको एरिया निकालना है। ये जो आपको देख रहा है वो एरिया निकालना है। अब इसका निकालने के कितने तरीके हो सकते हैं, मैं तरीकों पर बात करता हूँ पहले। क्या कि आप दूसरे राइटर का बुक पढ़ोगे तो हो सकता है वो उस तरीके से निकाला हो, तो आप वहाँ भी समझ लेना। यहाँ पर मैं इसका नाम लूँ, मान लो ए है, ये बी है, ये सी है, सपोज ये डी है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो ए बी सी डी एक समलंब चतुर्भुज है। अब इस समलंब चतुर्भुज के क्षेत्रफल में आप ये वाले कॉर्नर का क्षेत्रफल इतने का, इस कर्व का माइनस वन से जीरो इंटीग्रेशन करोगे और जीरो से टू इसका इंटीग्रेशन करोगे, और ये जो खाली जगह आपको दिख रहा है यहाँ पर और यहाँ पर, इसको माइनस करोगे। पूरे समलंब चतुर्भुज के क्षेत्रफल से इसके क्षेत्रफल, इसके क्षेत्रफल को माइनस करोगे तो ये जो लाइनिंग वाला एरिया निकाला हूँ उसका क्षेत्रफल निकलेगा। ऐसे भी बहुत से लोगों ने निकाला है, लेकिन मैं ऐसा कुछ नहीं कर रहा हूँ। मेरा मेथड क्या है ध्यान से आप समझना, मैं अपने उसी मेथड पर चल रहा हूँ y one minus y two पर। कैसे, यहाँ पर मैं लिख भी दूँ चित्र के नीचे है तो ज़्यादा अच्छा आपको समझ में आएगा। एरिया मैं कैसे निकालूंगा देखो, area equal to integration of x one to x two y one minus y two d x. अब करेंगे क्या अपन, ये इसका लोअर लिमिट है, कौन, माइनस वन एक्स के लिए। ऐसे भी मैं देखो एक्स का वैल्यू माइनस वन और टू निकाल के रखा हूँ, ये सब तो मुझे निकालने का जरूरत भी नहीं था, क्योंकि एक्स एक्सिस के लिए आपको एरिया इनक्लोज निकालना है तो लिमिट तो आपके पास क्लियर है। तो एक लिमिट हम लेंगे किसको, एक लिमिट लेंगे हम एक्स का लोअर लिमिट को, और दूसरा एक्स का लिमिट है क्या, टू, इसको लेंगे। और दो कर्व का इक्वेशन तो अपने पास आई है, एक कर्व ये और दूसरा कर्व ये, तो दोनों आपस में एक दूसरे को कितना घेरते हैं, y one minus y two से निकल जाएगा। कैसे निकलेगा थोड़ा ध्यान देना। वाई वन मतलब ये वाला एरिया हो गया पूरा, जो इसको पूरा वो घेर रहा है एक्स अक्ष को, ये वाला जो है वो एक्स अक्ष को घेर रहा है, वो वाला एरिया हो गया। और उसमें वाई टू का मतलब क्या हुआ, ये स्ट्रेट लाइन पूरा जितना घेर रहा है वो हो गया। तो पूरा जितना घेर रहा है उसमें इसको और इसको माइनस कर देंगे तो बीच वाला तो निकल ही जाएगा, और वही बेसिक कॉन्सेप्ट ही है। तो कई राइटर लोग अननेसेसरी उसको डिफिकल्ट किए हुए हैं, बाकी आप देख लेना, समझ आपको सब आ जाएगा, मुझे मालूम है। इतना समझने के बाद जो भी समझाया होगा आपको वो समझ में आ जाएगा। चलिए अब मैं यहाँ पर वाई वन का वैल्यू यहाँ से पुटअप करूँगा तो वाई वन हमारा क्या हो जाएगा, देखो वाई वन हमारा हो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन फोर, और लिमिट आप समझ गए हैं। तो एरिया इक्वल टू, बिल्कुल यूनिक मेथड से इसको सॉल्व कर रहा हूँ, ध्यान से समझना। ये माइनस वन से टू तो मैंने लिमिट ले लिया, वाई वन का वैल्यू क्या ले रहा हूँ एक बार और देखो, ये एक्स स्क्वायर अपॉन फोर, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन फोर और माइनस वाई टू का वैल्यू, वाई टू का वैल्यू क्या होगा, वो वाई टू सेकंड नंबर यहाँ से निकलेगा, तो ध्यान देना यहाँ से वाई टू कितना होगा, एक्स प्लस टू, इधर आएगा तो एक्स प्लस टू और अपान में फिर हो x plus two upon four.
X plus two upon four d x, और पेशेंस के साथ इसको बहुत आराम से आप इंटीग्रेशन करो, आंसर आएगा। देखो ये काम इतना कठिन कर दिया है कई लोगों ने कि मैं खुद देखता हूँ बुक को तो मुझे अजीब लगता है। ये फोर फोर कॉमन हो गया है, हमने बाहर वन अपॉन फोर कर दिया। अब इंटीग्रेशन आप, क्योंकि ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट को अंदर रखने का मतलब नहीं है, जितना हो सके अंदर को इजी करो, बाहर निकाल दो उसको। अब एक्स स्क्वायर का समाकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा, x square sorry x cube upon three, clear. और माइनस, अब ध्यान देना, ये x का इंटीग्रेशन करूंगा, फोर तो बाहर हो गया, तो x का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर अपॉन टू, और ये माइनस इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो माइनस हो जाएगा, और टू का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, टू एक्स। समाकलन बस सावधानी से करना, माइनस वन टू टू, समाकलन सावधानी से करना और वैल्यू को सावधानी से पुटअप करना। कई बार मुझसे भी मिस्टेक हो जाता है दूसरा भरते भरते, हमसे मिस्टेक होने का तो बड़ा रीजन ये है कि हमारा कंसंट्रेशन वहाँ लिखने से ज़्यादा आपको समझाने पर रहता है कि कैसे बताएं तो हमारा स्टूडेंट समझे। तो हमारा अब मुझे अकेले के लिए उसको बनाना हो, मान लो मेरे को उसको आप दे दो, मेरे को कॉपी में बनाना है, रफ कॉपी में, तो मेरा पूरा कंसंट्रेशन ये रहेगा कि मैं वर्क को परफेक्ट कर सकूं। लेकिन सिमिलर टाइम में किसी को एक्सप्लेन करना है तो हमारा कंसंट्रेशन कहाँ चला जाता है, आपके तरफ, किसको कैसे बताऊं तो ये समझेगा। उस चक्कर में आठ लिखते लिखते चार, जनरली आप देखते हैं प्लस लिखते लिखते माइनस, वो हो जाता है। आपको काम सावधानी से करना है। तो ये इंटीग्रेशन हो गया। जनरली ऑफलाइन और ऑनलाइन क्लास में एक बड़ा डिफरेंस है, अब मैं दोनों का मेरे को लंबा एक्सपीरियंस हो गया, तो वो चीज़ मुझे अखरता है कभी क्या कि ऑफलाइन क्लास में जब हम पढ़ाते रहते हैं और कहीं पर हम गलत लिख लेते हैं तो क्लास में कई स्टूडेंट एक साथ सर ये होगा। अभी भी आपके साथ होता होगा कि कभी आप वीडियो को देख रहे हैं और मैं कहीं पर, जैसे मान लो मैं फोर को एट लिख डाला तो आप में से कई स्टूडेंट अरे सर तो यहाँ गलत कर दिए, अब उनको कैसे बोलूँ मैं, <laughs> डायरेक्ट कनेक्शन तो कुछ है नहीं। ये चीज़ है जिसके कारण हमको ऑफलाइन क्लास में ज़्यादा अलर्ट रहना, ऑनलाइन क्लास में ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ता है with respect to offline class. वहाँ तो दसों स्टूडेंट हमको सुपरविजन करने वाले हैं और उनको पता है गलती हो भी क्यों रही है। गलती इसलिए नहीं हो रही है कि टीचर नहीं जानता, गलती इसलिए हो रही है कि भूलवश या हड़बड़ी में हमको बताने के चक्कर में लिख डाला और दस लोग ऑब्जर्वेशन करने वाले हैं, तो बहुत बिंदास रहा ऑफलाइन क्लास में, सर वो माइनस नहीं होगा, सर वो ऐसा नहीं होगा, सर क्लास से रिप्लाई आते रहते हैं। यहाँ तो थोड़ा सा दिक्कत होता है, फिर भी कभी हो जाए तो आप उसको एक्सक्यूज़ भी करना और उसको करेक्ट भी करना। वैसे हमको समझ पकड़ में आ जाता है ना बताते बताते, इसीलिए मैं आंसर टेली करता हूँ लास्ट में। चलिए ये इंटीग्रेशन आपको समझ में आ गया। अब हम देखते हैं यहाँ पर upper limit minus lower limit. तो चलो भाई सबसे पहले किसको करें टू, यहाँ माइनस वन है, जीरो रहता है तो बड़ा मजा आता है, सब में एक्स एक्स है तो काम खत्म कर देता, लेकिन यहाँ माइनस वन है, बहुत सारा वैल्यू से पुटअप करना पड़ेगा। ये लाइन मुझे मिटाना पड़ेगा लगता है, चलो नीचे लिख दूंगा। टू पुट करो, टू का पावर थ्री मतलब एट, मैं सीधा सॉल्व करके लिख रहा हूँ ना, एट अपान थ्री, ध्यान देना, माइनस टू का पावर टू, तो टू का पावर टू कितना हुआ फोर। एक बार मैं वैल्यू को रख ही देता हूं ताकि साफ साफ दिखे वैल्यू रखा गया है, नहीं तो यहाँ पर सॉल्व करके टू लिख देंगे तो भी चलेगा, लेकिन मैं पुटअप कर रहा हूँ, ठीक है।
माइनस टू इंटू टू ये रखा गया। अब आगे सावधानी से रखना, माइनस लोअर लिमिट, और कई माइनस यहाँ ऑलरेडी पहले से है, ऊपर से ये माइनस है, तो यहाँ बहुत गड़बड़ है, मेरे को मालूम है प्लस माइनस का। तो लोअर लिमिट रखेंगे तो माइनस क्या होता है, फार्मूला में माइनस होता है, सुनो ध्यान से, ये फार्मूला का माइनस आ गया, माइनस वन यहाँ रखोगे तो माइनस वन का पावर थ्री, मतलब वो माइनस कर दिया उसको, तो माइनस माइनस फिर प्लस हो गया, तो ये ध्यान रखना है, प्लस हो जाएगा वन अपान थ्री। क्लियर यहाँ तक? अब आगे देखना, ये माइनस है और फार्मूला में माइनस आने वाला है, तो फार्मूला का माइनस इस माइनस को क्या कर देगा, प्लस, माइनस लोअर लिमिट तो प्लस हो गया। वन का पावर माइनस वन रखोगे तो वन का पावर माइनस वन का पावर टू रखोगे तो सम है तो वन ही रहेगा, तो हो गया <coughs> वन अपॉइंट टू। ओके, अब इसकी बारी है, तो भाई पहले तो ये प्लस हो जाएगा माइनस, लेकिन जब x के जगह में मैं माइनस वन को रखूंगा तो फिर वो माइनस हो जाएगा, तो फिर फाइनली क्या हो जाएगा वो माइनस टू। इतनी बात को ध्यान रखना आप, क्लियर। दैट इक्वल, अब यहां पर लिख देता हूं मैं, that equal one upon four eight upon three. सुनना ध्यान से, अब मैं थ्री थ्री वाले को पहले आपस में कंबाइन कर दूं भाई, एट अपान थ्री और वन अपान थ्री, तो eight upon three plus one upon three क्या हो जाएगा, nine upon three. Nine upon three मतलब कितना हो जाएगा, थ्री। ठीक है, तो मैं थ्री लिख दूं उसको, ये हो गया थ्री, ये दोनों हो गए। अब सुनो ध्यान से, ये साल्व होके, ये साल्व होके कितना हो गया है, टू, माइनस टू, ये साल्व होके माइनस फोर हो जाएगा और ये भी माइनस टू। ठीक है, तो माइनस फोर और माइनस टू माइनस सिक्स और फिर माइनस टू माइनस एट, और ये बेचारा बस बच गया वन अपॉइंट टू, तो उसको फिर अलग से देखेंगे। तो minus eight plus one upon two, minus eight, अरे minus eight plus one upon two that equal one upon four. आगे सॉल्व कर लें, ये माइनस फाइव आएगा तो minus five plus one upon two that equal one upon four, ये हो गया minus ten plus one upon two. Clear, तो यहाँ पर हो गया माइनस नाइन अपान एट, देखो माइनस आ गया ना, that equal to nine upon eight. यहाँ लिख दोगे कि क्षेत्रफल ऋणात्मक नहीं हो सकता, लिख लेना, area never can be negative लिख लेना।
ये इसका आंसर हो जाएगा इस तरह से। तो ये वाला स्टेप को आप देखना, कभी भी आपके पास कोई भी बुक होगा तो ये वाला स्टेप को आप देखना तो राइटर दूसरे ढंग से सॉल्व किया होगा, मुझे मालूम है, मुझे हंड्रेड परसेंट मालूम है। जो भी राइटर का बुक आपके पास होगा ये स्टेप अलग है। तो मैं y1 one minus Y two से निकाला हूँ, है ना, एक बार यहाँ पर लिख देता हूँ मैं y1 one माइनस क्या है y2, हालांकि पीछे पेज में सब क्या है क्लियर, यहाँ पर मैंने फार्मूला फॉर्म में लिख दिया है। तो अननेसेसरी इसको दूसरे मेथड में जाके लेंदी करने का जरूरत नहीं है। अब उसमें समलंब चतुर्भुज का निकालो, फिर वो त्रिभुज का निकालो, उसका निकालो, माइनस करो, बहुत लेंदी वर्क है। तो ये हो जाता है इसका फाइनल आंसर। तो ये मैंने आपको तीन क्वेश्चन आपको बताया और ये तीनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तीन चार क्वेश्चन मैं इसके सेकंड पार्ट में मैं एक ही दिन में बहुत आराम से समझा रहा हूँ, मैं तो सात आठ क्वेश्चन एक दिन में फटाफट फटाफट करा दूँ, लेकिन ऐसा मतलब नहीं। इन प्रश्नों को आप भले ही आराम से समझो, लेकिन एक बार समझो तो लाइफ टाइम के लिए प्रिपेयर हो जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि फिर किसी के पास उसको पूछना पड़े यहाँ कैसे हुआ वहाँ कैसे हुआ है, कन्फ्यूज़न जैसा कोई मैटर नहीं होना चाहिए। ऐसे भी कन्फ्यूज़न के लिए तो भाई आप ऑनलाइन क्लास है वो भी यूट्यूब पर आप पढ़ रहे हो, एक बार लाइव क्लास होता तो अलग बात है। तो यहाँ पर तो हमारी पूरी कोशिश होती है कि हम इतना डेप्थ में जाके डिस्कशन करें कि कन्फ्यूज़न, डाउट्स ये मिनिमम हो, मिनिमम कन्फ्यूज़न हो, मिनिमम डाउट्स हो। मैं अभी आपसे चर्चा किया ना, ऑफलाइन क्लास में हम बिंदास रहते हैं क्योंकि कहीं गलती हो जाएगी तो बैठे हैं बोलने के लिए, समझ में नहीं आएगा तो बैठे हैं बोलने के लिए, सर दोबारा बता दो, सर तीसरे बार बता दो। यहाँ तो हमारा आपका रिलेशन बहुत एकदम शार्प रिलेशन है कि न आप पूछ पा रहे हो न मैं वहाँ पर डायरेक्ट आपको रिप्लाई कर पा रहा हूँ। तो मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं आपको ऐसा बता दूँ कि कन्फ्यूज़न और डाउट तो होते हैं साइंस में, maths में, लेकिन मिनिमम हो, उसको मिनिमाइज़ करने की कोशिश कर रहा हूँ। Okay okay, thank you.